वेल्कम बेक गाईस आपका स्वागत है मिस्टर पलसानिया जी चैनल में दोस्तो लास्ट वीडियो में अपने डिसकस किया था आइमिनेटिक फ्लिउड के बारे में तो उस लास्ट वीडियो में बताया था कि जो मैं आपको क्यों संस दे रहा हूं उनके आंसर इस वीडियो म देऊंगा तो दोस्तो फस्ट क्योशन अपना क्या था normal amount of amnesiac fluid production during intra utile life at term pregnancy तो दोस्तो इसका answer क्या होगा की जो normal amount है amnesiac fluid का उसका production intra utile life के अंदर at term pregnancy पे कितना होता है तो दोस्तो उसका correct answer क्या है 400 ml per day ठीक है इसका correct answer यह है अगर दोस्तो इसको अगर ratio में पूछे तो ratio में कितना होता है दोस्तो चार सो सु लेके बारा सु तक होता है ठीक है दोस्तो दोस्तो second question की बात करते है अपन normal amount of the amniotic fluid production through the fetal oral secretion during the intra-utern life normal production कितना होगा amniotic fluid का कब oral secretion से और कब intra-utern life के अंदर तो उसका correct answer दोस्तो क्या है A 25 ml per day secretion होता है ठीक है दोस्तो next बात करते है अपन दोस्तो third question क्या है अपना amount of the amniotic fluid production through the fetal nasal secretion during the intra-utern life IUL ठीक है तो intra-utern life में fetal nasal secretion से कितना amount secret होगा किसका AF का amniotic fluid का ठीक है तो उसका correct answer दोस्तो D है कितना होता है 170 ml per day होता है ठीक है दोस्तो next question की बात कर रहे है पन first question क्या है दोस्तो normal total amniotic fluids swallow by the fetus atom pregnancy पे swallow कितना करता है atom pregnancy के अंदर fetus कितना करता है दोस्तो अपना answer है 200 to 500 ml per day अगर दोस्तो यहीं पर आपसे पूछा रहा है कि इन ratio ratio के अंदर कितना फ्ल्यूड लेता है fetus atom pregnancy पे तो कितना होगा दोस्तो रेशियों के अंदर 500 ml होगा ध्यान दीजेगा कितना approximately कितना होगा 500 ml ठीक है दोस्तों लास्ट क्योंसे निश्मेंता दोस्तों वीच ओव्ड़ करेंगे तो दोस्तों वीडियो को complete देखना ठीक है दोस्तो color of magnetic fluid तो इसमें basically normal और abnormal color की बात करेंगे अपन तो दोस्तो normal color की बात करें तो colorless magnetic fluid होता है लेकिन अगर मैं इसमें ये चीज जोड़ देता हूँ colorless with the little white spec यहाँ पर समझने की कोशिस करना इसके अंदर कई exams के अंदर बोला गया है option में आया है आपने देखा होगा कि colorless magnetic fluid की बजाए वहाँ पर आया होगा colorless with little white spec तो यह इसका दूसरा नाम बोल सकते हो आप और दोस्तों यह भी करेक्ट है कई exams के अंदर देखा होगा आपने वहाँ पर option के अंदर colorless नहीं होगा लेकिन वहाँ पर option में अगर आपको दे कि ऐसे क्यों सुनाए कि what is the normal color of the magnetic fluid तो option के अंदर colorless magnetic fluid ना देके colorless with the little white spec दे तो यह correct answer होगा ठीक है दोस्तों अगर बात करते हैं आपन color of the magnetic fluid एक्ट्रम प्रिगनेंसी एक्ट्रम प्रिगनेंसी पर color कैसा होगा दोस्तों पेल इस्ट्राव कलर ठीक है कुन सा पेल इस्ट्राव कलर ओके नेक्स्ट दोस्तों इस पर एक देलियम्स के अंदर ऐसा कुछ क्योशन आया था प्रक्टिस पेस पर जो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों क्या कह रहा है यह सुनिए एक प्रिगनेंट का थी उसकी लेबर पेल और है कहै नर्नस इस मनें रर्वाईकल डैलेसे इस इचल्स संटी मेटरर नर्स पर मोनेट्रत से रवाईकल डालेसंट और स्टेम्स कर तो से है तो इसं के अंदर आगर बात करते हैं कि एटरन प्रिगनसी पफे इस टोकलर ही क्यूं होता है तो यहाँ पर आगर अगर एक्स्प्रिनेशन या रीजन की बात करें तो क्यों होता है मैंने लास्ट वीडियो में कंपोजिशन के अंदर बताया था कि जो लेंग्यू है वो किसमें सैट आफ हो जाता है एमिक्स हो जाता है ठीक है या फिर आपन बोलें इसके अंदर कि लेग्यू और फिटल डैड एप हो जाता है सैट ओफ होगे होके किसमें इसकी वाज़े से पेल इस्टो कलर शो होता है ओके दोस्तों दोस्तों अब बात करते हैं अपन अपन क्या बोल सकते हैं डार्क ग्रीन कलर ठीक है यह कौन सा कलर रहा है एबनोर्मल कलर है किसका एमनेटिक फ्लूड का अगर दोस्तों इसके अंदर कंडिशन होती है अगर यह ग्रीन मेकनेविस्टेन कलर और डार्क ग्रीन कलर अगर देखने को मिलता है इंट्रायूटायम लाइप के अंदर तो उसके अंदर फर्स्ट कॉम्पलिकेशन क्या आएगा या फिर क्या है क्या symptom होगा इसले डिस्ट्रेस देखने को मिलेगी अब यहां पर यहां सब्सक्राइब को देखने को मिलेगा तो अपना अनसर क्या होगा या फिर डार्क ग्रीन कलर ठीक या फिर ऐसे पूछ ले कि ग्रीन में इस्टेन कलर है और उप्शन में ब्रेज पर्जेंटेशन देदे और बागी अधर कोई भी देदे तो उसके अंदर आपन को क्या करना है ब्रेज पर्जेंटेशन करना है दूसरे चीज़ ट्रांस कोन सा कलर देखने को मिलेगा तो उसका बनाना अंजर क्या होगा तो यहाँ पें पर दोनों पर क्योशन बन के आते हैं तो ध्यान में रखिए ठीक है एक आपने बात करें गोल्डन यल्लो कलर ठीक है गोल्डन यलो कलर होता है दूसरा एबनॉर्मल कलर कंडिशन क्या है यहां पर आरेच इनकोंपलिमेटी है तो इसको क्या होगा गोल्डन यलो कलर शोगा अगर डायरेक्ट आपको पूछता है कि फीटल इरित्रू ब्लास्टोसिस है तो उस ताइम में कौन सा कलर देखने को मि तो घंग दोस्तों अगर बात करें अबन फाड़ की तो ग्रीन येलो अष्शाहार और सलफ्रावन कलर कंडिशन क्या होगी पोस्ट मैची mar joan कि होने की वागुज़ से तो फोस्त मैच promin मैची मेच्व्टी क्या होती है मतला अलब फोन्री के अगर्ट चुआ थीग का आफं पोस्ट मैचुरिटी के अंदर कौन सा कलर देखने को मिलता है तो वहाँ पर ग्रीनियस यल्लो कलर ना देके सिल्फरोन कलर देते तो वहाँ पर यही सही आंसर होगा ठीक है दोस्तों और सिल्फरोन कलर का मतलब क्या होता है केसरिया रंग अब बात करते हैं डार्क ब्राउन कलर और टोबे को जूस कलर कंडिशन ठीक है दोस्तों थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पर जो मैं बताने जा रहा हूँ डार्क ब्राउन कलर और टोबे को जूस कलर का होता है इंट्रा यूट्राइन लाइफ के अंदर दोस्तों यहाँ पर life नहीं आएगा condition क्या होगी दोस्तों इंट्रा यूट्राइन डेथ यहाँ पर life नहीं आएगा my mistake यहाँ पर क्याएगा death इंट्रा यूट्राइन डेथ और यहाँ पर dark brown color देखने को मिलेगा अब दोस्तों dark color आता है तो इसके अंदर condition क्या होगी दोस्तों इंट्रा यूट्राइन हेम्रेस देखने की होने की विज़े से dark color देखने को मिलेगा ठीक है दोस्तों नुट्रा यूट्रा यूट्राइन व्लूट्राइन लािफ के अंदर infection हो तब आपने को लावडली कलर देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पर अपना टोपिक कम्लिट होता है अमेलिटिक फ्यूड का अपको टोपिक समझे में आया होगा दोस्तों नेक्स वीडियो में अपने बात करेंगे जो इंपोर्टेंट क्योसंस वगरा हैं उनके उनके बारे म या फिर आप मेरों कमेंट बोक्स में बता दिये जो बताईए कि आप कौन से टोपिक पे वीडियो चाहिए मैं आपको देऊंगा और दोस्तों अब भी तक आपने सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब कीजिए जिस दोस्त ने अगर फस्ट वीडियो नहीं पे गाए सब्क्राइब करना भूल जाते हो तो दोस्तों मैं याद दिना देता हूं सब्क्राइब करना और बैल आइकन को जरूर दबाना ताकि फर्दर नोटिफिकस्न आपको मिल सके थेंक यू ऐसे प्यार बनाए रखिए जहन जैवार्द